नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। देश ने रक्षा क्षेत्र में बड़ी सफलता हासिल की है, जो रक्षा क्षेत्र में देश की आत्मनिर्भरता की दिशा में ये एक बड़ा कदम है। डीआरडीओ ने सफलतापूर्वक HSTDV का फ्लाइट टेस्ट किया है। HSTDV का मतलब है Hypersonic टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर व्हीकल। ये एक तकनीक है जिसका इस्तेमाल Hypersonic और क्रूज मिसाइलों के लॉन्च में किया जा सकता है। बड़ी बात यह है कि इस हाईटेक एयरक्राफ्ट को देश में ही विकसित किया गया है। HSTDV के सफल परीक्षण देश के आत्मनिर्भर पराक्रम का नया प्रमाण है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने डीआरडीओ को इस कामयाबी पर बधाई दी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ट्वीट कर कहा कि डीआरडीओ ने आज स्वदेशी रूप से विकसित स्क्रैमजेट प्रपल्शन सिस्टम का उपयोग कर Hypersonic टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर व्हीकल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। ये औद्योगिक जगत के साथ अगली पीढ़ी के Hypersonic वाहनों के निर्माण का रास्ता खोलने वाला है। बता दें कि HSTDV hypersonic speed flight के लिए मानव रहित स्क्रैमजेट प्रदर्शन विमान है, जो विमान 6126 से 12,251 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़े, उसे Hypersonic विमान कहते हैं। भारत के HSTDV का परीक्षण 20 सेकंड से भी कम समय का था। 12,251 किलोमीटर प्रति घंटा यानी 3.40 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति। इतनी गति से जब ये दुश्मन पर हमला करेगा तो उसके बचने का मौका भी नहीं मिलेगा। इस विमान का उपयोग मिसाइल और सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए हो सकता है। इस्तेमाल कम लागत पर उपग्रह लॉन्च करने के लिए भी किया जा सकता है। डीआरडीओ ने परीक्षण की सफलता पर कहा कि ये परीक्षण इसलिए किया गया ताकि हम भविष्य के लिए तकनीकों को जांच सकें। Hypersonic स्पीड फ्लाइट को लॉन्च करने के बाद उसकी गतिविधियों को विभिन्न रडार, टेलीमेट्री स्टेशन और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल ट्रैकिंग सेंसर से ट्रैक किया गया। अभी डाटा जमा करके उसका विश्लेषण किया जा रहा है। गौरतलब है कि इससे पहले पिछले साल जून के महीने में भी HSTDV का परीक्षण किया गया था। इससे पहले ये माना जा रहा था कि Hypersonic टेक्नोलॉजी ट्रांसपोर्टर व्हीकल के विकास से स्क्रैमजेट तकनीक से बन रहे Hypersonic क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस 2 का काम बाधित होगा। भारत और रूस ने दोनों देशों ने ब्रह्मोस को लेकर समझौता किया था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ब्रह्मोस मिसाइल के विकास को लेकर इस तकनीक की वजह से कोई बाधा नहीं आई है। मात्र 1300 करोड़ रुपए के शुरुआती निवेश से शुरू किए गए ब्रह्मोस संयुक्त उपकरण का मूल्य आज की तारीख में 40,000 करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। ब्रह्मोस दोनों देशों द्वारा साझा तौर पर विकसित की गई एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है।
स्क्रैमजेट के Hypersonic स्पीड फ्लाइट के सफल परीक्षण से भारत की रक्षा क्षमता आसमान और अंतरिक्ष दोनों में बढ़ेगी। HSTDV के सफल परीक्षणों के बाद अगर इसे बनाकर उड़ाने में सफलता मिल जाती है तो भारत ऐसी तकनीक हासिल करने वाले देशों के चुनिंदा क्लब में शामिल हो जाएगा। बता दें कि अभी तक अमेरिका, रूस और चीन की Hypersonic टेक्नोलॉजी का विकास कर सका है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए oneindia Hindi के साथ।